नमस्कार मित्रों, प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो क्लास में हम 50 क्वेश्चन जीके के देखने वाले हैं जो आरपीएससी ने पूछे हैं। आरपीएससी ने स्कूल व्याख्याता परीक्षा जो कि 21 अक्टूबर 2022 को आयोजित हुई, जो कि फिजिकल एजुकेशन का पेपर था, इसमें 100 क्वेश्चन पूछे गए थे। इसमें हिंदी, अंग्रेजी जो थे वो नहीं थे इसमें जीके वाले में, केवल जीके के ही क्वेश्चन थे। तो हम पहले पार्ट में 50 क्वेश्चन देखेंगे और ये क्वेश्चन आपके आगामी एग्जाम्स की तैयारी की दृष्टि से, रिपीट की दृष्टि से और इनके आसपास और भी कोई क्वेश्चन बनते हैं उनके दृष्टि से उपयोगी रहेंगे। पेपर का लेवल जो है थोड़ा कठिन नहीं था मेरे अनुमान से इसका। चलिए हम पढ़ते हैं प्रश्नों को। राजस्थान में अनुसूचित क्षेत्र में, देखिए राज्यपाल का प्रश्न पूछा है मगर डीप गहराई से पूछा है। राज्यपाल के शक्ति के बारे में कौन सा या कौन से सही है। चार कथन यहाँ पे आपको दिए हैं, आपको छांटने हैं कि कौन कौन से जो है वो सही है। राज्यपाल को अनुसूचियों के प्रशासन के संबंध में, अनुसूचित क्षेत्र आप समझ गए ना, जैसे जो स्पेशल जो क्षेत्र है अलग से अनुसूचित जाति जनजाति से संबंधित, तो अनुसूचियों के प्रशासन के संबंध में राष्ट्रपति को वार्षिक रूप से या जब भी राष्ट्रपति की आवश्यकता होती है एक रिपोर्ट प्रस्तुत करनी होती है। अब यहाँ पर कथन जो है उनको भी आप देखकर जब आपको अनुमान नहीं हो कि या तो केवल एक सही है या फिर तीन कथन जो है या दो या तीन सही है, तो देखो राज्यपाल राष्ट्रपति को रिपोर्ट तो देते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। राज्यपाल जनजातीय सलाहकार परिषद के संबंध में कोई नियम नहीं बनाते हैं, इस लाइन को एक बार आप छोड़ो, अगली पर जाओ। राज्यपाल जनजातीय सलाहकार परिषद के अध्यक्ष की नियुक्ति के तरीकों के लिए नियम बनाता है। अब ये दोनों एक दूसरे के विपरीत है, या तो दो सही है या तीन सही है, ठीक है ना, या तो दो सही है या फिर तीन सही है, इनमें से अपना उत्तर जो है वो निकलेगा, क्योंकि एक दूसरे के विपरीत लाइन हो गई ना ये। राज्य का राज्यपाल विनियमन बना सकता है जो ऐसे क्षेत्रों में एसटी के सदस्यों या उनके बीच भूमि के हस्तांतरण को प्रतिबंधित प्रतिबंधित करता है। तो इतना आसान प्रश्न नहीं है कि आप, आपको सीधा सीधा कहीं इसका मिलेगा, इस तरह से आपकी भी पढ़ के जाओ, तैयारी करके जाओ। तो ऐसे प्रश्नों में या तो उलझें तो थोड़ा सा दिमाग लगा के। अब देखिए ये जो लाइन है ना, ये सारे सही लग रहे हैं और ये आपको देखिए आप पहचान सकते हैं इसको कि कोई नियम नहीं बना सकता, तो ऐसा हो नहीं सकता। जब बाकी तीनों बातें जो है ना वो सकारात्मक है कि ऐसा ऐसा हो सकता है, तो ये दो नंबर को आप छोड़ दीजिए। तो इस हिसाब से जो है ये तीसरा जो उत्तर है इसका कि एक तीन और चार, वो इसका जो है वो सही हो जाएगा। ठीक है, एक तीन और चार ये उत्तर इसका सही उत्तर है इसका।
अगला, राजस्थान सरकार ने खिलाड़ियों और प्रशिक्षकों के लिए महाराणा प्रताप पुरस्कार तो खिलाड़ियों के लिए होता है, प्रशिक्षकों के लिए होता है गुरु वशिष्ठ पुरस्कार। तो इसकी राशि को <clears throat> एक लाख रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो ये अपने आया था करंट अफेयर में, किताबों में भी आया था और मैंने भी यूट्यूब पे करवाया था और नोट्स में भी दिया था। तो एक लाख से बढ़ाकर कितना कर दिया है? सीधा ही पाँच लाख रुपए जो है वो कर दिया है, याद रखना आगे की दृष्टि से भी। अब ये राजनीति विज्ञान के क्वेश्चन काफ़ी डीप जो है पूछे जा रहे हैं आरपीएससी के द्वारा पिछले एक दशक से। भारत सरकार अधिनियम 1935 के संदर्भ में कौन सा सही है? ठीक है, तो 1935 का अधिनियम आते ही आपके दिमाग में आना चाहिए कि आज़ादी से पहले 1919, 1935, उन्नीस सौ सैंतालीस के जो अधिनियम थे, तो इस अधिनियम में ब्रिटिश प्रांतों और भारतीय राज्यों से मिलकर अखिल भारतीय संघ की परिकल्पना की गई थी। पहली बात, यहाँ पे कथन आपको छांटने हैं कौन कौन से सही है। 1935 के अधिनियम का संघीय हिस्सा तब लागू हुआ जब रियासतों को संघ में शामिल होने के लिए राजी किया गया। अब आप इसको सोचिए कि इसका जो संघीय हिस्सा था केंद्र वाला, वो तब लागू हुआ जब रियासतों को संघ में शामिल होने के लिए राजी किया गया। अब आप याद कीजिए कि रियासतों को संघ में शामिल कब किया गया। राजस्थान के एकीकरण से हम देखें तो 1956 में पूरा हुआ था एकीकरण, तो ये तो 1935 की बात है, वो आज़ादी के बाद की बात है, तो इसलिए ये बिल्कुल भी किसी भी हालत में सही नहीं हो सकता। तो दो नंबर को अब आप निकाल दीजिए यहाँ से। तो दो नंबर को अगर यहाँ निकाल देते हैं तो दो नंबर जो है वो आएगा नहीं इसमें, ठीक है। तो उत्तर जो है वो हो जाएगा एक, तीन और चार, क्योंकि बाकी को भी हम देख लेते हैं। भारत में केंद्र सरकार का संविधान वही रहा जो कुछ संशोधनों के साथ 1919 के तहत था, 1935 वाले में। 1919 के अधिनियम के यथा उपबंधित केंद्रीय विधायिका की शक्ति और भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस तक अपरिवर्तित रहे और कुछ ऐसे प्रावधान थे जो आगे भी चलते रहे। तो इस हिसाब से यहाँ पर भी वही ऑप्शन जो है एक, तीन और चार वाला। एक संयोग और देखा इस पेपर में मैंने, इस टाइप के पाँच छः प्रश्न हैं और सभी में दूसरे ऑप्शन को उन्होंने हटाया है। ये तो संयोग होता है, इसको हम लेकर नहीं चल सकते। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? अब ये राज्यपाल का पुनः प्रश्न पूछा है, राज्यपाल के दो प्रश्न आ गए, दोनों ही इतने गहराई से पूछे हैं कि आसानी से इनका उत्तर करना संभव नहीं है। सीधा पूछ ले राज्यपाल क्या नियुक्ति के लिए अनुच्छेद या कहाँ से कहाँ तक है, तो तो कोई भी कर दे। अब एक गलत आपको छांटना है और इतना डीप एग्जाम में याद रहे नहीं रहे। तो 155 राज्यपाल की नियुक्ति, 156 राज्यपाल की नियुक्ति होने के लिए अर्हताएं यानी योग्यताएं, राज्यपाल पद के लिए शर्तें और राज्यपाल द्वारा शपथ। तो आप इसको याद कर लीजिए। 55 में नियुक्ति, हालांकि एक सौ तिरपन से शुरू हो जाता है राज्यपाल के बारे में। एक सौ छप्पन जो है दोस्तों, एक सौ छप्पन, तीन सौ छप्पन नहीं है, एक सौ छप्पन। तो नियुक्ति के लिए अर्हताएं नहीं है, बल्कि जो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर रहेंगे, वो जो बात है वो इसमें है, यानी कि हम कह सकते हैं पदावधि, पदावधि की जो बात है वो इसमें है। प्रसाद पर्यंत की बात है कि या तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत जो है ये रहेंगे या फिर त्याग पत्र देना चाहें तो राष्ट्रपति के नाम देंगे, वो एक सौ छप्पन में है। राजस्थान का फूलडोल महोत्सव, तो ये राजस्थान की कला संस्कृति से जुड़ा हुआ है और इजी क्वेश्चन है, शुरुआती लेवल का क्वेश्चन है। इसकी एक आप ट्रिक ट्रिक भी याद रखें कि भाई कैसा कि एकदम फूल सा, ठीक है, भगवान राम का चेहरा कैसा है, एकदम फूल सा है, तो राम फूल सा, तो इससे आपको याद रह जाएगा राम स्नेही संप्रदाय जो है उनकी जो महोत्सव जो है फूलडोल वो यहाँ पे होता है। और सा का मतलब साह पूरा आपको याद रखना है, साह पूरा, ठीक है, तो फूल सा से आप याद रख सकते हो इस ट्रिक से। और किसे अर्जित रुचि हेतु स्ववृत्ति की श्रेणी में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता? अर्जित रुचि, तो इसमें जो है आ जाएगा उत्तर प्रवृत्तियां, प्रवृत्तियां, ठीक है। इसका आप थोड़ा और विश्लेषण करना, गहन चिंतन करना इस पे। संजय पाल सर जो है वो मनोविज्ञान के आए हुए क्वेश्चन करवा रहे हैं इसी चैनल पे, और मैंने जो है 2022 में जो ft grade में पूछे गए थे छः पेपर जीके के, पांच करवा दिए, छठा चल रहा है। शिवालिक पर्वतपाद, बाकी पांचों भी डिस्क्रिप्शन में एक एक का लिंक डाल देंगे, के साथ कंकड़ पत्थरों से भरा क्षेत्र जहां अनेक सरिताएं विलुप्त हो जाती है, शिवालिक पर्वतपाद यानी कि हिमालय जो है उसमें तीन श्रेणियां हैं, एक वृहत हिमालय जो बहुत बड़ा ऊंचाई वाला है, उसके बाद मध्य हिमालय, और एकदम नीचे वाला जो है जो कि हिमाचल के आसपास वाला वो उसे कहते हैं शिवालिक। तो ये कक्षा नौ की जो किताब है भूगोल वाली उसमें सीधा सीधा दे, दे रखा है, यानी कक्षा आठ नौ के सामाजिक के स्तर का क्वेश्चन है ये। तो जहाँ कंकड़ पत्थर से भरा हुआ क्षेत्र है, बड़े बड़े पत्थर जो है लुढ़क लुढ़क के आ जाते हैं, तो वो क्षेत्र क्या कहलाता है, जहाँ पे नदियां हैं ना एक तरह से गायब सी हो जाती है। <clears throat> तो भाबर, तराई, भांगर, खादर, चारों नाम आपके पटे हुए हैं। तराई आप जानते हैं क्या कहते हैं, तराई वो क्षेत्र है जैसे मकानों के तराई करते हैं ना पाइप से, मकान बनाए हैं कि भाई सूखा नहीं, तो तराई का मतलब वैसा क्षेत्र जहाँ पे दलदल सी है, ठीक है, नदियाँ थोड़ी सी समतल मैदान में फैल जाती है। भाबर जो है, भाबर का मतलब भा से भाबर, भा से भाटा याद रख लो आप, भाटे वाला क्षेत्र, कंकड़ पत्थर वाला क्षेत्र, तो इसका उत्तर ये है। भांगर और खादर, भांगर नाम भी आता है या बांगर भी आता है, बांगर, तो बांगर को आप बै से बांगर, बै से बोदा, ऐसे ट्रिक याद रखो मारवाड़ी के हिसाब से राजस्थानी का इस्तेमाल करते हुए। मतलब पुराना, पुरानी जो जलोढ़ मृदा है वो कहलाता है जलोढ़, पुरानी जो जलोढ़ है वो कहलाती है बांगर, और खादर जो है वो नई जलोढ़ के जो मैदान है वो। अब पुरानी और नई का मतलब हजारों लाखों का है यहाँ पे, कोई ये नहीं कि भी कल परसों की वो परले दिन के, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो चारों नाम आप ध्यान में रखें। अब दो सूचियां हैं, मिलान करना है। मनोविज्ञान का क्वेश्चन है, किसी के विशेष झुकाव की डिग्री, यानी किसी चीज़ के प्रति आपका विशेष झुकाव है, चाहे व्यक्ति हो, विषय हो, कुछ भी हो, तो वो क्या कहलाता है। तो विशेष झुकाव है ना, साधारण झुकाव तो रुचि, विशेष झुकाव तो अभिरुचि। अभि का अर्थ किसी शब्द के पहले अभी लग गया तो स्पेशल हो गया। ध्यान देने हेतु प्रेरक शक्ति। अब आप मनोविज्ञान की क्लास देख रहे हैं या ये जीके की क्लास देख रहे हैं, इसका मतलब आपका इसमें इंटरेस्ट है, आप इसमें ध्यान दे रहे हैं, <clears throat> ठीक है। तो ये हो गया आपका रुचि। अब है निश्चित प्रकार से व्यवहार करने की प्रवृत्ति, कि एक निश्चित प्रकार का हम व्यवहार करते हैं चीज़ों के प्रति, हमारा एक नज़रिया होता है। जैसे मान लीजिए हम उदाहरण दें, कोई राजनेता का नाम लिया, देश के प्रधानमंत्री का लिया, विपक्ष के नेता का लिया, नाम लेते ही आप सीधा ही कहेंगे अरे नहीं उसने अच्छा नहीं किया, या कहेंगे अरे बहुत शानदार कर रहे हैं। तो एक सीधी जो अपनी अभिवृत्ति है, जो एटीट्यूड है, वो कहलाता है विशेष निश्चित प्रकार का व्यवहार। किसी क्रिया को एक तरीके से दोहराना। अब किसी क्रिया को एक तरीके से दोहराते हैं, जैसे मान लीजिए हम बोलते समय कोई चीज़ बोलते हैं कि कैसे हैं, ठीक है ना, सही है ना, ओके, जो कुछ भी है, तो हम बार बार दोहराते हैं, बोलते हैं, कोई काम रिपीट करते हैं, तो क्या बन जाती है वो आदत। तो यहाँ पे हो जाएगा आदत, ठीक है। तो सामाजिक कौशल का कोई आया नहीं है, तो ए में जो है दो, ब में एक, इस प्रकार से है क्या। तो दो ये है, दो एक चार तीन, दो एक, फिर स में चार, द में तीन, ठीक है, स में चार, ब में तीन। आगे हम देखते हैं मार्च 2021 को भारत में कुल दीर्घकालीन बकाया विदेशी ऋणों में सबसे बड़ा घटक निम्न में से कौन सा है। अब ये प्रश्न जो है करंट अफेयर इंडिया लेवल का प्रश्न हो गया, इकोनॉमिक्स से जुड़ा हुआ भी हो गया कि ज़्यादा ऋण किसका है, तो ज़्यादा ऋण व्यापारिक उधार का है दोस्तों। भारतीय नागरिक के मौलिक कर्तव्य, अब मौलिक कर्तव्य आप देखते हो हर किताब में दिए रहते हैं ग्यारह कर्तव्य, एक दो बार भी पढ़ लिए तो आप थोड़ा सा पहचान सकते हैं कि संविधान का पालन करें हैं, देश की रक्षा करें हैं, वैज्ञानिक सोच को विकसित करें हैं। अब हिंसा को त्यागेर अंतर्राष्ट्रीय शांति, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा सोचना है कि भाई अहिंसा अपनी बहुत बड़ी अवधारणा रही है, तो ये भी है, तो ये नहीं है स, तो इसमें स को आप हटा दो, एस द ये, ये दो नंबर जो है इसमें हो जाएगा, तीन नंबर होगा ए ब द ये, ए ब ये होगा, ये सॉरी है ना, ये जो है ए ब द ये, ये है ना, स को हटाना है ना अपने को, तो इसलिए इसमें स है, इसमें स है, इसमें स है, ठीक है। अब ये मनोविज्ञान का है। मनोविज्ञान से जुड़ी हुई आपको बात बता दें दोस्तों कि आ, जो सब्जेक्ट है, आप अगर फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो ये दो लाइन आप सुने कि जो सब्जेक्ट है उसमें 20 क्वेश्चन आते हैं मनोविज्ञान के लगभग, और तीन यूनिट है, यूनिट फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। जो थर्ड यूनिट से क्वेश्चन कम आए हैं, फर्स्ट से ज़्यादा आए हैं जो 20 क्वेश्चन है, और लगभग सभी पेपर में 20 क्वेश्चन पूछे गए हैं, किसी में 19, किसी में 20, किसी में 21, किसी में 18। और 16 पेपर इस बार 16 सब्जेक्ट के पेपर हुए। ड्राइविंग है, मनोविज्ञान है, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक सब। तो जो 16 जो पेपर हुए तो 20 क्वेश्चन से 16 दूनी बत्तीस, लगभग 320 क्वेश्चन 2022 में आए हुए। वो सारे यूनिट वाइज करके हमने टेस्ट सीरीज के रूप में लगा दिए हैं YES GURU एप पे। और दूसरी बात कि आ, उनकी PDF भी आपको डाउनलोड के लिए दे दी है, कम पेज में पढ़ भी सको आराम से, 16 पेज 32 दोनों साइड से आप डाउनलोड करके प्रिंट करवा सकते हो। आरपीएससी ने जो की जारी की उसके अनुसार उसको हल करके। तीसरी बात, 2020 में भी जो सवाल पूछे गए, 2020 की परीक्षाओं में भी जो 15-16 सब्जेक्ट में, उनको भी हमने जो टेस्ट ले रहे हैं उसमें हमने डाले हैं और मॉडल क्वेश्चन भी डाले हैं। एक मिनट में आपकी ओर लूँगा, आपको मैं दिखाई देता हूँ जैसे मोबाइल में कि किस प्रकार से जो है आपको ये मिलेगी टेस्ट सीरीज। जैसे ही आप YES GURU एप खोलेंगे तो ये फ़र्स्ट ग्रेड स्कूल व्याख्याता, इसके पास में एक ये भी अच्छी काम की टेस्ट सीरीज़ है, अमृत अभ्यास सुजस। तो इसमें आप देख पाएंगे कि शिक्षा मनोविज्ञान, और जैसे ही आप इसका लॉक हटा के आप इसको लेंगे, 65 की है ये, मॉक टेस्ट व्यू ऑल करेंगे, मॉक टेस्ट दिखेंगे, PDF के सामने व्यू ऑल करेंगे, PDF दिखेगी। अभी एक दो दिन में कंप्लीट डाल देंगे ये, और आप इनको डाउनलोड कर पाएंगे। मॉक टेस्ट जो है उसका अभ्यास जो है वो आप अपने मोबाइल में जो है वो कर पाएंगे। अब हम देखें आगे, भारत शासन अधिनियम 1919, 35 का पूछ लिया, अब 1919 का आया है प्रश्न कि भारत की विधायिका में शामिल क्या है। तो इसमें गवर्नर जनरल और राज्य परिषद, ये दो जो है वो ही इसका उत्तर होगा, ये दो ही शामिल थी इसमें। ठीक है, अगला हम देखते हैं इसमें, ओ ये एक रह गया ना इंपॉर्टेंट, हाँ इसका उत्तर हमने नहीं देखा। हर्षित सामाजिक और बहिर्मुखी और स्नेही है। ठीक है, सामाजिक है, बहिर्मुखी है, स्नेहशील है। तो सेल्डन के अनुसार वह किस रचना में आता है? तो सेल्डन ने और क्रेस्मर ने तीन प्रकार का व्यक्ति बताए हैं। ठीक है, तीन प्रकार के व्यक्ति में <clears throat> वैसे तो वो गोलाकार है ना, अंग्रेजी में इनको अलग अलग कह दिया, एक तो गोलाकार, एक पतले और लंबे, ठीक है, और एक गठीले। तो एक्टोमॉर्फिक है, एक्टो, एक्टो को क्या एक्टिव होना जरूरी है, ऐसे आप ट्रिक से याद रखें, एक्टिव होना जरूरी है, इसलिए ये दुबले पतले टाइप के हैं, दुबले पतले और कमज़ोर, ठीक है। तो इसलिए इनको क्या है, एक्टिव होने की जरूरत है, इसे आप ठीक से याद रखें। ये तो हो गए एक्टो। एंडोमॉर्फिक, एंडो और मिसो, मिसो जो है, मिसो है आप ऐसे याद रखो कि मतलब एकदम सॉलिड, तो ये हो गए मतलब एक तरह से हम कहेंगे इनको कि हट्टे कट्टे, सुडोल, गठीले, मजबूत, ये सब दिन के लिए काम में ले सकते हैं। जैसे गठीले, मजबूत, या फिर हम कह सकते हैं भी आयताकार, लंबे चौड़े, हट्टे कट्टे, तो ये मिसो हो गए। अब ये जो एंडोमॉर्फिक है ये हो गए एक तरह से मतलब थोड़े से गोल मटोल टाइप के, ठीक है, गोल मटोल टाइप के, तो बहिर्मुखी, स्नेहशील, खुशमिजाज ये, ठीक है। तो सेल्डन का आप याद रखें, सेल ने शेप, शेप मतलब आकार, कि पतले हो गए एक तो, एक हो गए हट्टे कट्टे स्वस्थ, और एक हो गए मतलब गोल मटोल, या फिर ज़्यादा हाइट नहीं है, हट्टे कट्टे मतलब थोड़े से मोटे हैं, खुशमिजाज है, इस टाइप से। तो तीन टाइप के, पिकनिक इसमें है नहीं, इसका हमने देख ही लिया। निम्न कथनों पर गौर कीजिए। सागरमाला कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य निर्यात, आयात और घरेलू व्यापार के लिए रसद लागत को कम करना है। यह बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग यातायात का प्रमुख कार्यक्रम है। तो दोनों याद रखें कि सागरमाला कार्यक्रम जो है बंदरगाह से, नौवहन से और जलमार्ग से जुड़ा हुआ जो संबंधित है, तो दोनों ही इसमें सही है दोस्तों। इसका उत्तर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन, जैसा कि आरपीएससी ने माना है। <clears throat> हमने इसको प्रिंट करवाया है, हो सकता है कोई मानवीय त्रुटि हमसे भी रह जाए, बाकी पूरा प्रयास है कि सही तथ्य पहुंचे। दिलवाड़ा माउंट आबू में आपको पता है दो मंदिर है मुख्यतः, एक तो नेमिनाथ जी का मंदिर है और एक आदिनाथ जी का मंदिर है, ठीक है। तो नेमिनाथ जी का मंदिर जिसे लूण वसई मंदिर भी कहते हैं, तो इसका शिल्पी कौन था? तो इसका जो शिल्पी है दोस्तों वो था शोभन देव। और जो आदिनाथ जी का मंदिर है जिसमें कि आदिनाथ या ऋषभ देव जी, तो उसको जो निर्माता है उसमें वास्तुपाल और तेजपाल का जो है वो नाम आता है इसके निर्माता में, ठीक है, शिल्पी नहीं निर्माता। और आदिनाथ जो मंदिर है उसके हम अगर शिल्पी की बात करें तो वो था कीर्तिधर। आदिनाथ मंदिर का जो शिल्पी है वो था कीर्तिधर, और चालुक्य शासन के निर्देश पर शासन बनाया था। 1230 में जो है ये इसका निर्माण हुआ था। तो आदिनाथ का तो आपके ध्यान में रहे, और शोभन देव जो है वो इसका जो शिल्पी है वो था, ठीक है। वर्ल्ड सोशल फोरम के संबंध में सत्य कथन। World social forum, world social forum UNESCO का अंग है, ये सत्य नहीं है दोस्तों। यूनेस्को जो है United Nation Education Scientific Cultural Organisation है, साइंस और कल्चर के लिए, तो इसमें जो है एक नंबर नहीं आएगा।
तो दो, तीन और चार सही है, ठीक है, यहाँ पर दो, तीन और चार इसका उत्तर हो जाएगा। अगला हम देखें राजस्थान लोक सेवा आयोग के बारे में संबंधित तथ्य। अब आप इसको पढ़िए और उत्तर पर विचार कीजिए कि आरपीएससी जो है, आरपीएससी के सदस्य पद ग्रहण की तारीख से छह वर्ष और बासठ वर्ष की आयु प्राप्त कर लेने तक पद धारण करते हैं। सही है क्या? कोई व्यक्ति जो राजस्थान आरपीएससी जो है लोक सेवा आयोग के सदस्य के पद धारण करता है, अपनी पदावधि की समाप्ति पर उस पद पर पुनर्नियुक्ति का पात्र नहीं होगा। आपने अभी तक कभी सुना है क्या कि छह साल पूरे कर लिए फिर और लग गए? ऐसा तो हुआ नहीं और ऐसा संभव भी नहीं है। तो दोनों ही जो है वो कथन क्या है, सत्य है, दोनों ही सही है। इसमें आपको सही छांटना था ना इसमें, हाँ दोनों ही जो है इसमें सही का ऊपर लिखा हुआ नहीं है, आपको सीधा यहाँ से ढूंढना है कि दोनों ही कथन जो है वो सत्य है। अगला, कौन सी प्रतिभाशाली बालक की विशेषता? अब प्रतिभाशाली पता है आपको 140 से ऊपर, तो अभिसारी चिंतन। एक तो होता है अपसारी मतलब, और एक होता है अभिसारी। अभिसारी का मतलब जैसे कोई वस्तु उसके बारे में हर प्रकार से चिंतन करते हैं, जैसे आप शतरंज खेलते हैं तो कई चीज़ों के बारे में सोचना पड़ता है, कोई भी समस्या आती है उसके कई उपायों के बारे में सोचना पड़ता है। तो अभिसारी, अपसारी फैलने वाला अभिसारी, अभिसारी चिंतन हो गया एक तरह से। और 130 से ज़्यादा आईक्यू, ठीक है, और उच्च स्मरण क्षमता, तो सीधी सी बात है तीनों इसमें जो है वो हो जाएगा एबस है। किस लोक संत की स्मृति में प्रतिवर्ष चैत्र अमावस्या को, अब देखो प्रश्न सरल ही है ये, यहाँ तिथि पूछते तो दिक्कत होती है, अब तिथि याद रख लो, चैत का महीना और अमावस्या को जोधपुर के कोल्लू या कोल्लू मंड गांव जो है वहां पर, तो ये तो आपको पता है पाबू जी का है। तेजाजी का तप से याद रखें, तप, तेजाजी ने तप किया, पर्वतसर जो है। रामदेव जी से रामा, जाने क्या होगा रामा रे सुना हुआ ना, तो रामा मानासर, मानासर में इनका मेला लगता है नागौर में, और वैसे तो वो रुणेचा तो है ही। श्री राम फर्टिलाइजर उद्योग अवस्थित है कहाँ पर है बताइए? तो श्री राम फर्टिलाइजर जो है उद्योग ये है कोटा में, ठीक है। तो कोटा के यहाँ पे दो क्वेश्चन आ गए हैं। चित्रकार साहिब राम राजस्थानी चित्रकला के किस स्कूल से संबद्ध थे? तो साहिब राम नाम लेते साहिब राम, शालिग्राम, आदमकद, पोर्ट्रेट याद आ गया होगा आपको, तो उत्तर हो जाएगा इसका जयपुर, आमेर, ढूंढाड़, ठीक है। विधानसभा में प्रक्रिया और कार्य संचालन संबंधी नियम के अनुसार प्रश्नों का वर्गीकरण की संख्या कितनी है? अब ये कौन से प्रश्नों का पूछा है, जो तारांकित, अतारांकित वगैरह वो है या कौन से, आप कमेंट करके बताना इस पे पॉलिटिकल के विद्यार्थी। यहाँ पे उत्तर तीन जो है वो है, आप इसका ज़रूर कमेंट करके बताना अगर आप पॉलिटिकल के हैं। मैंने इसका वो सर्च नहीं किया गूगल पे। राष्ट्रमंडल खेलों 2022 में राजस्थान के कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया? तो इसमें कुछ गूगल पे सर्च पे चार बता रहे हैं, कुछ तीन बता रहे हैं, तो हालांकि यहाँ पे चार उत्तर माना है। एक तो जैसे मंजू बाला है वो हो गई, जो कि मंजू बाला है वो हेमर थ्रोवर है, ठीक है, और हेमर थ्रोवर, और कहाँ से हैं? जे जे एन से, झुंझुनू से हैं। दूसरा जो है इसमें खिलाड़ियों में जो एक भावना जाट है, भावना जाट जो है वो है पैदल चाल से संबंधित है, पैदल चाल, जो कि कहाँ से हैं? राजसमंद से हैं, राजसमंद। और तीसरा जो खिलाड़ी है वो भी झुंझुनू के ही है, वो है अजय सिंह, वेट लिफ्टिंग में। तीसरे हैं अजय सिंह, अजय सिंह, वो है वेट लिफ्टिंग, ठीक है, और ये भी जे जे एन यानी झुंझुनू से। अब चौथा खिलाड़ी कौन था ये आपको बताना है कमेंट में। और राष्ट्रमंडल खेल कहाँ पे हुए याद आ रहा आपको? ये जुलाई और अगस्त में, तारीख भी आपको बता देते हैं, 28 जुलाई से 8 अगस्त, 28 जुलाई से 8 अगस्त। ये PDF भी आपको रिवीजन के लिए टेलीग्राम पे डाल देंगे उत्तर सहित, और वैसे YES GURU एप पर भी अवेलेबल करवा देंगे। तो ये हुए 2022 में, कहाँ पर? इंग्लैंड में बर्मिंघम है, बर्मिंघम ब्रिटेन, वहाँ पर ये हुए थे, ठीक है। कोहलबर्ग का जो नैतिक विकास है, कई बार सीधा ही पूछते हैं नैतिक विकास का सिद्धांत, उसको आरोही, आरोही का मतलब बढ़ता क्रम, बढ़ते क्रम में, असेंडिंग क्रम में बताइए। तो पहला इसका आ जाएगा पूर्व, दूसरा आ जाएगा परंपरागत, और तीसरा है आत्मवर्गीकृत। तो एक तीन दो, एक तीन दो, तो ये इसका उत्तर जो है वो हो जाएगा। हम्म, एक तीन दो, एक सौ बत्तीस। शिक्षा मनोविज्ञान, मनोविज्ञान की वह शाखा है जो शिक्षण और सीखने से संबंधित है। अब परिभाषा भी आ गई है दोस्तों, तो ये है स्किनर की, शिक्षण और सीखने से संबंधित है, याद रख लें आप। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन अजमेर के चौहान राजा अजय राज, अजय देव के बारे में जो है वो सही नहीं है? तो अजय राज ने अजमेर नवीन नगर बसाया था, और याद है आपको कब बसाया? एक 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 तीन, शायद ग्यारह सौ तेरह है। पृथ्वीराज विजय के अनुसार अजय राज ने, जैसे देखो कई चीज़ें आसानी से याद रखती है, फ्रांस की क्रांति आता है कक्षा नौ में पढ़ाते हैं तो एक सात आठ नौ सत्रह सौ नवासी। वैसे यहाँ पे पृथ्वीराज विजय के अनुसार अजय राज ने गजन मतंग अर्थात गजनी के मुस्लिम आक्रांतों को पराजित किया। अब ये लाइन आपने पढ़ी हो या नहीं पढ़ी हो, आगे वाली पढ़ो, ये गलत छांटना ना आपको। ढिलिका को अपने अधिकार में लेने वाला वह पहला चौहान शासक था। अब अगर आपने चौहान वंश पढ़ा, बहुत ही छोटा सा, जैसे कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा भी नहीं दे रखा है, मेन मेन फैक्ट अगर आप देखते हैं, और ये तो मैंने रिवीजन भी करवाया था वो एक डेढ़ घंटे के क्लास में। दिल्ली पर अधिकार करने वाले विग्रह राज जो है चतुर्थ, विग्रहराज जो चतुर्थ है वो थे जिनका काल स्वर्ण काल था। कुछ सिक्कों पर उसके रानी का नाम भी है। तो ये आपको सब पता चल गया ना तीसरा, तो फिर बाकी भले सिक्कों वाला आपको पता हो या नहीं हो, ये कंफर्म पता चल गया ना, इसलिए उत्तर हो जाएगा इसका तीन नंबर। ठीक है, अब मुख्य सचिव, मुख्य सचिव वाला देखो, कई बार आपको एक तो राजस्थान के राज्यपाल, एक राजस्थान के मुख्यमंत्री और एक राजस्थान के मुख्य सचिव, तो जितने भी पंद्रह बीस नाम उनको आपको रट लेने चाहिए, या पंद्रह पंद्रह बीस बीस जो भी है जितने भी हैं। तो यहाँ पे सबसे इसमें डी सामंत जो है ना, डी सी सामंत वाला, वो उत्तर इसमें आ जाएगा। ठीक है, अब ऐसे प्रश्न तो दोस्तों अब पता नहीं चलता पहले कि याद रहे नहीं रहे। मुख्यमंत्री और राज्यपाल का जो तालमेल है, जो जोड़ा है, वो छांटना, ये भी कठिन प्रश्न है कि इतना सब कुछ याद रहता नहीं है। तो मोहनलाल सुखाड़िया, हरिदेव जोशी, जगन्नाथ पहाड़िया और हीरालाल देवपुरा के समय कौन जो है वो नहीं था राज्यपाल। तो इसमें जो है हरिदेव जोशी, उनके समय डॉक्टर संपूर्णानंद। ये आप थोड़ा सा विचार भी कर सकते हैं इस चीज़ पे, थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाए ना तो, तो ये उत्तर हो जाएगा। तो कौन थे राज्यपाल, ये आप कमेंट करो सर्च करके। भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के संबंध में कौन से कथन सही है? तो अब राष्ट्रपति के चुनाव भी हुए थे, तो इसलिए क्वेश्चन भी जो है पूछना स्वाभाविक था। तो राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है जिसमें संसद के सभी सदस्य भाग लेते हैं, लोकसभा राज्यसभा के सभी सदस्य, गौर करें। अगला, वह संसद के निर्वाचित सदस्यों और राज्यों के सभी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों से बने निर्वाचक मंडल द्वारा चुना जाता है। संसद के निर्वाचित सदस्य और राज्यों की सभी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, न कि मनोनीत। ठीक है, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में दिल्ली और पुडुचेरी के निर्वाचित सदस्य विधानसभाओं के भी भाग लेते हैं और एकल संक्रमणीय मत प्रणाली है और गुप्त मतदान है और आनुपातिक प्रतिनिधित्व है। तो अब आप समझ गए होंगे, ये दोनों बात एक ही चीज़ को दोबारा रिपीट हुई है, यहाँ स्पष्ट किया है यहाँ स्पष्ट नहीं किया है, तो इसलिए ये गलत है ना कि सभी नहीं लेंगे भाग, केवल निर्वाचित लेंगे, ये याद रखना। तो यहाँ पे उत्तर क्या हो जाएगा अट्ठाईसवें का जो है वो चौथा, दो तीन और चार सही है, पहला सही नहीं है। बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत, मैं आपको सिंपल सा बताता हूँ। आपके घर में कंप्यूटर लैपटॉप होगा और सामान्यतः है कंप्यूटर है लैपटॉप है तो साइड में दो स्पीकर हुआ करते हैं, ठीक है, स्पीकर। तो ये आप स्पीकर से याद रख लो, स्पीयरमैन को द्वितत्व का सिद्धांत, द्विकारक सिद्धांत। तो ये जो है वो इसमें आ जाएगा स्पीयरमैन, ठीक है, चार्ल्स और चार्ली, सॉरी ये चार्ल्स स्पीयरमैन इसमें जो है उत्तर हो जाएगा, चार्ल्स स्पीयरमैन।
तो इसमें जो द्विकारक सिद्धांत है तो आप ट्रिक से याद रखें स्पीकर। जैसे हम सामान्यतः दो स्पीकर से काम चलाते हैं, अगर आवाज़ कम पड़ती हो तो फिर हम एक स्पीकर और ले आते हैं, तो तीन। तो द्विकारक और त्रिकारक, द्वितत्व और त्रितत्व दोनों ही सिद्धांत जो है वो स्पीयरमैन के हैं। बहुतत्व है वो थार्नडाइक का है, तो आप इसे ध्यान में रखें। तो द्विकारक सिद्धांत किसका है? Charles Spearman. अब यहाँ देखो, कई बार जल्दबाजी में केवल स्पीयरमैन पे नजर जाए यहाँ नहीं जाए तो ये गलती हो सकती है। बैराठ, जयपुर में जो विराट नगर है उसके उत्खनन में किसके नेतृत्व में? तो ये बैराठ वाला तो सभी जो पेपर हुए इस साल पाँच छः पेपर सभी में पूछा गया है। तो यहाँ पे जो है उत्तर होगा दोस्तों दयाराम साहनी। देखो बेर नहीं रखना चाहिए बल्कि हमें दया रखनी चाहिए, तो इस ट्रिक से आप याद रख सकते हो। ढाई दिन का झोंपड़ा बहुत ही इजी क्वेश्चन, अजमेर में है, कुतुबुद्दीन ऐबक के समय बनाया गया था और जो संस्कृत स्कूल थी जो कि विग्रहराज चतुर्थ ने बनाई थी उसकी जगह। नानक भील नामक किसान की मृत्यु झंडा गीत गाते समय आपको याद आ गया होगा, कृषक आंदोलन के दौरान कहाँ हुई, किस कृषक आंदोलन के दौरान? तो बेंगू, बूंदी, बिजोलिया या बीकानेर। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा बूंदी। बूंदी में शायद मुझे याद आ रहा है, जैसे बूंदी में जो स्थान था नानक जी भील, और बूंदी में ही बरड़ आंदोलन भी हुआ था, महिलाओं ने भाग लिया था। राजनीतिक पार्टी और चिन्ह याद करना है इसमें, मतलब बताना है आपको। तो जैसे बसपा है, इसका तो सबको पता है, बसपा का हाथी है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पेपर बनाने वाला भी कई बार इन चीज़ों को ध्यान में रखता है कि भाई ए में तीसरा तो कोई भी मिला लेगा, तो चारों में तीन तीन है, तो यहाँ से बात नहीं बनेगी। अब यहाँ चार एक एक दो, यहाँ दूसरे में बात बन सकती है। रांकापा शरद पवार जी वाली, तो इसका जो चुनाव चिन्ह अगर आपको ध्यान में है, अगर आपने कहीं देखा है न्यूज़ वगैरह में, तो घड़ी, तो दूसरे में एक। अब यहाँ पे बात बन गई कि ये यहाँ पे अभी भी नहीं बनी, अभी भी दो ऑप्शन पड़े हैं। अब तीसरा यहाँ पे बात बन जाएगी तेलंगाना, हालांकि इंडियन नेशनल लोकदल है, इसका चश्मा है। अब आप जैसे चौथे का मिलाते ना, जैसे कि चौथा है दय में, तो भी फिर भी आपके यहाँ बात बन सकती थी, क्योंकि यहाँ दो और यहाँ चार है। तो अब इसका और तेलंगाना का हो गया कार, ठीक है। वैसे भी कार में तेल डालना पड़ता है, ठीक है। तो ऐसे आप ट्रिक से भी चीज़ों को याद रख सकते हो, ठीक है। तो ये उसका फिर उत्तर क्या होगा इस हिसाब से, तेलंगाना स में जो है दो, तो स में दो, तो ये उत्तर हो जाएगा इसका ये वाला, ठीक है। सिया कक्षा आठ में अर्जित ज्ञान का उपयोग कक्षा नौ की विषय वस्तु का बोध करने तो करती है, यानी पूर्व ज्ञान का उपयोग कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो है सिया का जो उदाहरण है वो किस प्रकार का है, तो ये अनुलंब अंतरण जो है वो आएगा, अनुलंब अंतरण। मंडोर जोधपुर में शाखा के निम्नलिखित प्रतिहार शासकों पर विचार कीजिए। अब वैसे ये खतरनाक प्रश्न है कि भाई चलो नागभट्ट का तो नाम सुना, बाकी का तो कहेंगे भाई नाम ही नहीं सुना ये टाटा और बाउकार। हालांकि आपने थोड़ा सा डीप पढ़ा है तो ज़रूर आते हैं नाम, मोटे तौर पे नहीं मिलते। रजिल का भी आता है। अब आपको थोड़ा सा अगर रजिल का याद आ रहा है कि शुरुआत में ही जो नागभट्ट से भी पहले, हालांकि संस्थापक नागभट्ट माना जाता है, मगर उससे भी पहले अगर हम देखें तो जो है इसमें इनका नाम सबसे पहले आता है ऊपर ही ऊपर रजिल का। तो यहाँ पे इस हिसाब से अगर रजिल का आपको पता है तो काम चल जाएगा। दो सबसे पहले है, उसके बाद में एक है, फिर ये है, तो ये उत्तर इसका हो जाएगा। अगला सवाल हम देखें इसमें, आरा नीमच षड्यंत्र कांड में निम्नलिखित में से कौन कौन क्रांतिकारी सम्मिलित थे। अब ये भी प्रश्न काफ़ी गहरा प्रश्न है और इसमें जो है दोस्तों इतना याद रख लो आप, जैसे मोचीचंद है, जयचंद है, अमीरचंद और माणकचंद, तो अमीरचंद जो है ना वो इसमें नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका उत्तर हो जाएगा तीन नंबर, एक, तीन और चार, ठीक है, ये हो जाएगा। तो ऐसे ही दो प्रश्न और आए थे, जो पहला प्रश्न उसके राज्यपाल वाला, वहाँ पर भी ऐसे ही संयोग से दूसरा ऑप्शन उसमें नहीं लागू हो रहा था, हालांकि वो एक संयोग है। प्रतिवर्त्यता की धारणा देखी जा सकती है, तो ये जो आ, इसकी एक ट्रिक भी है, इपुमुओ, इंद्रिय जो पूर्व ईपू और पूर्व क्रिया अवस्था, इंद्रिय अवस्था, पूर्व क्रिया अवस्था, मूर्त क्रिया अवस्था और औपचारिक क्रिया। तो ये जो है प्याजे वाला, तो इसका उत्तर जो है वो कौन सा होगा? तो यहाँ पे जो प्रतिवर्त्यता है इसका उत्तर होगा दोस्तों मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। मूर्त संक्रिया का मतलब चीज़ों को देख कर सीखना, मूर्त। कौन सा मनोवैज्ञानिक संवेगात्मक बुद्धि, इमोशनल इंटेलिजेंस ई आई, तो इसके क्षेत्र में आप देखते हैं कि नहीं है पूछा है, तो डेनियल गोलमैन का तो है, उन्नीस सौ पचानवे में किताब ही लिखी थी उन्होंने, पीटर सेलोव भी थे और जॉन मेयर भी थे, ये तीन नाम आते हैं, तो उत्तर हो जाएगा एडवर्ड फ्रीमैन, ठीक है। किस जनगणना वर्ष में राजस्थान के दशकीय वृद्धि दर अधिकतम थी?
तो जनगणना वर्ष पूछा है, तो जैसे मान लीजिए 2001 है तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर 2001 के बीच का है। तो 2001 में तो दोस्तों कम थी, 21 प्रतिशत जो है 2001 में नहीं, ये अभी वाले में। जैसे देखो इसमें जो है ना ये सबसे ज़्यादा रही थी उन्नीस सौ इक्यासी में, ये बत्तीस पॉइंट नाइन सेवन रही थी आपको कंप्लीट एकदम, जैसे बत्तीस पॉइंट नाइन सेवन यानी बत्तीस परसेंट जनसंख्या जो है वो बढ़ी। उन्नीस सौ इकहत्तर में सत्ताईस अट्ठाईस अट्ठाईस है ना, सत्ताईस थी, फिर इसमें अट्ठाईस, इसमें अट्ठाईस, और जो 2011 वाली है, 2011 की जो जनगणना है उसका जो प्रतिशत था वो था इक्कीस पॉइंट आठ। तो आपको एक तो ये इक्कीस पॉइंट आठ याद रख लेना कि अभी जो पिछली हुई थी उसमें तो इक्कीस प्रतिशत, यानी जहाँ सौ लोग थे वहाँ एक सौ इक्कीस हो गए। इस साल जहाँ सौ थे वो एक सौ बत्तीस हो गए। तो सबसे ज़्यादा अब तक की जो सबसे ज़्यादा है राजस्थान की उन्नीस सौ इक्यासी की है। सृजनात्मकता की प्रक्रिया के संदर्भ में कौन सा क्रम सही है? सृजनशीलता, कोई बालक है कुछ कर रहा है, मान लीजिए कुछ वेस्ट है चीज़ें पड़ी है उसे कुछ बना रहा है, या कोई भी वो क्रिएट कर रहा है, नवाचार कर रहा है, तो सबसे पहले देखो इसमें एक चीज़ आती है तैयारी, तैयारी पहले आएगी, ठीक है। तो दो ये हो गए। अब पुनरावर्ती जो है, पुनरावर्ती का मतलब कोई काम किया, संतुष्टि मिली, एक अच्छा चित्र बनाया उसने, या कार्ड से कोई अच्छी डिज़ाइन बनाई, दोबारा और करेगा उसको, तो पुनरावर्ती सबसे लास्ट में आएगा। तो अब यहाँ पे बात यहाँ बन गई तैयारी, इंक्यूबेशन। इंक्यूबेशन का मतलब होता है वैसे उष्णता। जैसे मान लो अंडा है, तो अंडे के ऊपर जैसे मान लो अब कबूतर का हो, मोर का हो, चिड़िया का हो, तो चिड़िया क्या करती है, उसको शिकाव करती है अपने शरीर से, अपने पाँव से उसको मतलब रखती है उसको, तो अपने तो वो उष्णता देती है, उसको पकाती है। तो ऐसे ही हो गया कि तैयारी करना, फिर उसके ऊपर थोड़ा चिंतन करना, उसको अंजाम देना, फिर सहज बोध और फिर पुनरावर्ती। तो ये होगा इसका दो number. Worsted spinning mill, spinning mill जो है, जो कि धागे की कताई बुनाई होती है, तो वर्स्टेड स्पिनिंग मिल कोटा में है। कोटा इसका जो है, कोटा नहीं होगा दोस्तों, लाडनू होगा ना, कंफ्यूजन तुरंत, लाडनू, लाडनू जो है नागौर जिले में पड़ता है, हमारे सुजानगढ़ के पास ही है। सुजानगढ़, जसवंतगढ़ और लाडनू, इन तीनों को मिलाकर सुजला जिला जो बनाने के लिए भी लगातार इस सुजला क्षेत्र की जनता जो है वो संघर्षरत है, प्रयासरत है। रोरशाह धब्बा परीक्षण है, इसके बारे में आपने पढ़ा है, जो कि एक प्रक्षेपण वाली प्रक्रिया है, जो मन के अंदर छुपी हुई बातें उनको जानने की प्रक्रिया है, अचेतन मन की। तो इसमें क्या होता है, तो दस स्याही धब्बे वाले कार्ड होते हैं, अनुक्रिया अचेतन मन से पता की जाती है।
अनुक्रिया का विश्लेषण विषय वस्तु के संदर्भ में किया जाता है, तो तीनों सही है, ये गलत है। सभी कार्ड पर काले और सफ़ेद स्याही के धब्बे, तो सफ़ेद स्याही तो मतलब ही नहीं है और सभी पे नहीं होते। भारत का पहला पवन सौर हाइब्रिड, ये करंट अफेयर में अपना पढ़ाया हुआ था, जो अडानी एनर्जी है उसके द्वारा लगाया गया है पवन और सौर ऊर्जा का मिक्स संयंत्र, जिसे हाइब्रिड पावर प्लांट कहा जाता है, कहाँ? जैसलमेर में। जवाहरलाल नेहरू ने पंचशील का जो सिद्धांत दिया था, जिसमें कि भाई एक दूसरे की सीमाओं की रक्षा करना वगैरह जो पांच बातें थी, तो शायद 1955 में ही दिया था। चौवन चौवन उन्नीस सौ किस नेता के साथ मिलकर किया? तो चीन के थे चाऊ एन लाई, तो चा है यहाँ पे चाऊ एन लाई। लाई अपने मारवाड़ी में कहते हैं कि लाई शाणो भलो, ये लाई नहीं था ना, ना भला नहीं था। फिर आगे जाकर जो तिब्बत के मामले को लेकर फिर नाराज़गी भी हो गई थी। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल जो अनुसूचित जनजाति है यानी अनु शेड्यूल ट्रिब, उसका प्रतिशत क्या है 2011 के अनुसार? तो ये तेरह पॉइंट चार आठ जो है वो है इसका प्रतिशत जो है कुल। उसके बाद में यहाँ पे दो सूची दी गई है, सूचना का अधिकार, भारत में निवास का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, पुरुष और महिलाओं दोनों के लिए समान काम के लिए समान वेतन। तो इसमें से अगर आप आरटी पढ़ते हैं, कुछ और पढ़ते हैं, तो इजीली शिक्षा का अधिकार आपको अच्छे से याद होगा कि शिक्षा के अधिकार को जो है वो कानून के ग्यारह कर्तव्य के रूप में भी जोड़ा गया। तो उस समय आप पढ़ते हैं कि इसको इक्कीस क में जोड़ा गया है। तो इस एक से ही मेरे ख्याल से आपकी बात बन जाती है कई कई बार, भले ये नहीं आ रहा हो बाकी। तो सह में अगर हम ढूंढें दूसरा, तो सह में दूसरा जो है ना, सह में दूसरा इस एक में ही है। अब बाकी और मिलान कर लीजिए। पहले में चौथा सूचना का अधिकार, तो अनुच्छेद 19, और भारत में निवास का अधिकार, ठीक है। अगला जो है पहले हम इसको देख लेते हैं कि तीसरा, तो तीसरा ही है इसमें, तो इसके हिसाब से मिला लें। इसमें पांचवा हो जाएगा भारत में निवास का अधिकार ये, और इसमें हो जाएगा पहले में जो है एम ए चौथा सूचना का अधिकार उन्नीस एक, ठीक है। और फिर बचा समान काम के लिए समान वेतन। अब ये जो है ना, ये अपने मूल अधिकारों में न होके नीति निर्देशक तत्वों में है, तो इसके लिए हो जाएगा अनुच्छेद उनचालीस, तो द में तीसरा, तो इस हिसाब से ये उत्तर इसका हो जाएगा। जाखम, अब जाखम नाम आते हैं आप कहता है माही सोम जाखम, तो उसकी सहायक नदी है ये। संयुक्त राष्ट्र संघ की विश्व जनसंख्या संभावनाएं 2022, उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस में परिष्कृत के अनुसार विश्व की तीसरी बड़ी जनसंख्या, तो ये 2019 की ज़रूरत नहीं है, तो पिछले कई सालों से ही चली आ रही है। सबसे ज़्यादा चीन की है, फिर भारत की है, और तीसरा स्थान विश्व में किसी देश का है तो वो है अमेरिका, और चौथा स्थान इंडोनेशिया का है। तो तीसरा स्थान जो है ना वो अमेरिका का है। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है दोस्तों, कई बार हम ओएमआर में जब भरते हैं प्रश्न को, उत्तर को गोला काला करते हैं, तो क्या होता है कि जैसे अपने ध्यान में रखेंगे कि तीसरा स्थान ऑप्शन है चौथा, तो कई बार भूल से तीसरा जो गोला है वो काला हो जाता है, ऐसा ध्यान रखना चाहिए। आंतरिक अभिप्रेरक शक्ति, अभिप्रेरणा के दो प्रकार है, बाह्य और आंतरिक। तो आंतरिक में नहीं है तो देखो आकांक्षा का स्तर आंतरिक होता है, उपलब्धि की आवश्यकता आंतरिक होती है, संबंधन की आवश्यकता आंतरिक होती है, मिलान करना। प्रशंसा आप सीधे सीधे देख सकते हो, भले इनका ना पता हो कि अभी आंतरिक नहीं है, यानी बाह्य देखना है, बाह्य में क्या है प्रशंसा। भाई कोई भी व्यक्ति प्रशंसा कर रहा है तो बाहरी हो गई ना, उससे हम प्रोत्साहित होते हैं, तो हालांकि होना चाहिए, स्वाभाविक है। निम्नलिखित में से किशोरावस्था में सामाजिक विकास की कौन सी विशेषता नहीं है? तो किशोरावस्था में सामाजिक विकास समूहों से अनुरूपता, समूह बनते हैं, मित्रता में समलैंगिक प्रवृत्तियां, सामाजिक चेतना और मैत्रिक वफादारी। दोस्तों के प्रति वफादार होता है, माता पिता की सुने नहीं सुने, दोस्तों की जरूर सुनेगा, दोस्त का कोई काम है जरूर करेगा। सामाजिक चेतना होती है, सामाजिक सेवा की भावना होती है। आप देखते हैं कि शादी ब्याह में और में बड़े मतलब उत्साह से भाग लेते हैं किशोर। समूह में अनुरूपता होती है। अब ये देखो मित्रता में समलैंगिक प्रवृत्तियाँ, ये नहीं होगा दोस्तों, ये तो फिर जो है अभी तो इसका मुद्दा ही चल रहा है और ये तो गैर कानूनी भी मामला है। तो समलैंगिक जो है ना आकर्षण की हम बात करें ना कि भाई बच लड़का है तो लड़के से ही ग्रुप बनाएगा, ऐसा देखने को मिलता है बाल्यावस्था में। और बाकी जैसे जो है विकर्षण में दे विषमलिंग के प्रति विकर्षण देखने को मिलता है बाल्यावस्था में। तो समलैंगिक परिवर्तन न होके यहाँ पे अगर विषमलिंगी आकर्षण होता तो वो भी सही हो जाता, तो ये यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। तो 50 तक हमने कर लिए हैं और आगे जैसे हैं इक्यावन से लेके और 100 तक, तो वो जो है हम अगली क्लास यानी पार्ट टू में करेंगे। तो इस प्रकार से हमने पांच पेपर तो देख लिए हैं, ये छठा पेपर हम देख रहे हैं और बाकी जो पांचों के वीडियो देखने हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है वो लगा देंगे, वहाँ से आप देख लेवें, ताकि 300-400 ऐसे क्वेश्चन जो आरपीएससी ने इसी साल पूछे हैं, यानी अभी 4-5 महीने पहले ही, और आगे भी आपके इन टाइप के क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं, तो देखते रहिए। मनोविज्ञान की टेस्ट सीरीज शुरू कर दी है, जल्दी करंट अफेयर की भी करने वाले हैं और इसी चैनल पर करंट अफेयर की क्लास भी लगाते हैं, मनोविज्ञान की भी लगाते हैं और ये क्लासेज जो है ओल्ड पेपर की ये भी लगाते रहेंगे। कमेंट कीजिए, अपने सुझाव दीजिए, आपके सुझाव हमारे लिए महत्वपूर्ण हैं, हम आपके कमेंट्स को पढ़ते हैं। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।